नमस्कार मैं मों विशेख त्यागी आई पिल 2023 की चर्चाएं लगातार चल रही हैं लगातार उसकी खबरे हमार तक पहुचा रहे हैं लेकिन आई पिल 2023 से पहले विदेशी खिलाडियों को एक अगनी परिक्षा से गुजरना पड़ेगा एक बड़ा टेस्ट देना उनके पीछे पैसा बरसा जाएगा दरसल पूरी खबर क्या है यह मैं आप लोगों को बता देता हूं आपको पता है कि 23 तारिक से कोची में आई पेल 2023 का मिनी ओक्षन होना है 23 को मंच सज्जाएगा 23 का हर किसी को इंतिजार है हर विदेशी खिलाड़ी अपना अपनी बारी 23 के मिनी ओक्षन में तो जाहिर तोर पर हर किसी के नजर ऑस्टेलिया के खिलाड़ियों पर रहेगी लेकिन एक नजर रहेगी दूसरी लीग पर बिग बैश लीग में आप लोगों को पता है कि विदेशी खिलाड़ी बहुत खेलते हैं मोस्ट लिए खिलाड़ी वहां पर बहुत शिरकत करते हैं तो बिग बैश लीग जो है वो तेहरा तारिक से शुरू हो रही है और 23 दिसमबर को मिनी ओक्षन है आई पिल का तो दस दिन जो होंगे ना इस बिग बैश लीग में जो प्रदसन बहतर करेगा आई पेल टीमों की नजरे होंगी बिग बैश पर कि ज इस खिलाडी के बन्ले से रन निकर रहे होंगे जो गेंदबाज बहतर प्रदसन कर रहा होगा उसके पीछे जादा जाएंगी क्योंकि जादा खिलाडियों को मौका मिलने वाला नहीं है बेशक 591 खिलाडियों ने रेजिस्टेशन करवाया है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि 89-90 खिलाडियों के आसपास ही बिकेंगे जादा खिलाडी बिकेंगे नहीं आई पेल 2023 के मिनी ओक्षन में इसलिए लिमिटेड खिलाडियों के उपर ही टीमें बोली लगाएंगी और बिग बैस प्रदसन उन 10 दिनों में करके दिखाएगा 13-23 के बीच में तो उसके पीछे जादा बोली लगेगी उसके पीछे जादा टीमेंट जा सकती है तो यह सबसे बड़ी नजर बिग बैस पर हैने वाली है मिनी ओक्षन से पहले 13 तारिक को बिग बैस शुरू हो जाएगा और उस की बोली लगवानी है मोटा पैसा लेना है तो बाई बिग बैस में कमाल का प्रदसन करके दिखाओ 10 दिनों में कमाल करो और फिर आईपेल 2023 के मिनी ओक्षन में पैसा लेकर जाओ यह सीधा सीधा सा फंडा है आपका इस बिग बैस लीग पर क्या कहना क्या लगता है आपको क